नमस्कार विद्यार्थियों, पिछली वीडियो में बच्चों हमने पाठ तीन शब्द विचार का परिचय देते हुए आपको अर्थ के आधार पर तथा उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के बारे में बताया था। आज हम रचना के आधार पर तथा प्रयोग के आधार पर शब्दों के बारे में जानेंगे।
रचना के आधार पर शब्दों के तीन भेद हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। रूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द वे शब्द हैं जो किसी वस्तु या प्राणी के लिए प्रयोग होते होते उन्हीं के लिए निश्चित हो जाते हैं। जैसे अगर हम हाथ, पैर, चंद्र, भ्राता, पुष्प आदि की बात करते हैं तो ये शब्द जब हम बोलते हैं तो हमें ज्ञात हो जाता है कि हम किसके बारे में बात करें। अब इसी इन शब्दों के सार्थक खंड नहीं किए जा सकते। जैसे अगर हम इस हाथ शब्द के खंड करते हैं तो हा जमा थ, तो खंड करने के बाद ना तो हा का कोई अर्थ है ना ही थ का कोई अर्थ है, अर्थात इनके सार्थक खंड नहीं होते। ये जब जुड़ते हैं तो ही किसी सार्थक शब्द को प्रकट करते हैं। इसी प्रकार पुष्प, जब हम पुष्प के खंड करते हैं पु श प, पु श प, इनका अलग अलग कोई भी अर्थ प्रकट नहीं होता। जब ये वर्ण आपस में जुड़ते हैं तब ही जाके इनका एक सार्थक अर्थ स्पष्ट होता है। इसके विपरीत यौगिक शब्द वे शब्द हैं जो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बनते हैं और जब हम इनके खंड करते हैं तो इन प्रत्येक खंड एक सार्थक शब्द को प्रकट करता है। जैसे विद्यालय, विद्या जमा आलय। हम जानते हैं कि विद्या क्या है और आलय का मतलब घर है। ये दोनों शब्द अलग-अलग सार्थक शब्दों को प्रकट करते हैं और तब विद्यालय भी एक सार्थक शब्द है जो इन्हीं दोनों के रूप को प्रकट करता है। इसी प्रकार डाकघर, डाक जमा घर, दोनों को मिलाकर, दोनों सार्थक शब्दों को मिलाकर एक शब्द बना डाकघर। बैलगाड़ी, बैल जमा गाड़ी। अब बात करते हैं हम योग रूढ़ शब्दों की। योग रूढ़ शब्द दो या दो शब्दांशों के मेल से बनते हैं, परंतु जब दो शब्दांशों को मिलाया जाता है तो उनसे बना तीसरा शब्द किसी तीसरे अन्य अर्थ को प्रकट करता है। जैसे नील और कंठ दो शब्द हैं। नील का अर्थ है नीला, कंठ का मतलब है गला, मगर दोनों शब्दों को मिलाकर तीसरा पद बना नीलकंठ।
ये दोनों सार्थक शब्द अलग अलग अर्थों को प्रकट करते हैं। जब दोनों को मिलाने के बाद नीलकंठ शब्द बनता है तो वह नीलकंठ शब्द इन दोनों के अर्थ को प्रकट ना करके किसी तीसरे शब्द अर्थात नीलकंठ शिवजी जी को कहा जाता है तो यह शिव के लिए प्रयोग होता है, शिव जी का बताता है, शिव के बारे में बात कर रहे हैं, इसका अर्थ यह होता है। इतः इसी प्रकार लंबा जमा उदर, लंबा का मतलब लंबा, उदर का मतलब पेट। जब हम दोनों सार्थक शब्दों को मिलाते हैं तो बनता है लंबोदर, जबकि लंबोदर शब्द हम इन दोनों अर्थ को प्रकट ना करके गणेश को प्रकट करता है। इसी तरह से दश जमा आनन, दश का मतलब दस, आनन का अर्थ अर्थ है सिर। दोनों सार्थक शब्दों को मिलाने के बाद बना दशानन, जबकि दशानन हम रावण को कहते थे, अर्थात दशानन रावण तीसरे अर्थ को प्रकट कर रहा है। तो के भेद के अंतर्गत अब हम बात करते हैं प्रयोग के आधार पर शब्दों की। प्रयोग के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द, प्यारे बच्चों, विकार का अर्थ होता है परिवर्तन। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया शब्द विकारी शब्द होते हैं। ये वे शब्द हैं जिन्हें हम जब वाक्यों में प्रयोग करते हैं तो उनमें परिवर्तन आता है। जैसे वह अच्छा लड़का है, यहाँ वह सर्वनाम शब्द है। जब हम वचन बदलते हैं इस वाक्य में, वचन परिवर्तन करते हैं इस वाक्य का, तो बनता है वे अच्छे लड़के हैं। इसी प्रकार लड़की नाच रही है, जब हम लिंग बदलते हैं इस वाक्य का तो बनता है लड़का नाच रहा है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि विकारी शब्द वे पर शब्द हैं जिनमें वाक्य में प्रयोग करने पर लिंग, वचन, काल या कारक के कारण परिवर्तन आता है। इसके विपरीत अविकारी शब्द वे शब्द हैं जिनमें वाक्यों में प्रयोग के कारण कोई परिवर्तन नहीं आता। कहने का भाव यह है कि जिन शब्दों का रूप नहीं बदलता और वे वाक्य परिवर्तन के बाद भी ज्यों के त्यों प्रयोग किए जाते हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, विस्मयादि बोधक और समुच्चय बोधक शब्द अविकारी शब्द हैं। अविकारी शब्दों को हम उदाहरण द्वारा समझने का प्रयत्न करते हैं। जैसे श्वेता धीरे धीरे बोलती है एक वाक्य है। जब हम इस वाक्य का लिंग परिवर्तन करते हैं तो बनता है राम धीरे धीरे बोलता है। यहाँ धीरे धीरे शब्द क्रिया विशेषण शब्द है, अर्थात लिंग परिवर्तन करने के उपरांत भी क्रिया विशेषण शब्द में कोई परिवर्तन नहीं आया। धीरे धीरे शब्द, इसका अर्थ है कि यह एक अविकारी शब्द है। इसी तरह वाक्य में वचन परिवर्तन करने के उपरांत भी क्रिया विशेषण शब्द में कोई परिवर्तन नहीं आता, अर्थात अविकारी शब्द में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा। लड़का धीरे धीरे बोलता है का वचन बदलने पर बना लड़के धीरे धीरे बोलते हैं।
बच्चों, अन्य अविकारी शब्द हैं आगे, पीछे, शीघ्र, कम, ज़्यादा, पहले और या आदि।
इस प्रकार बच्चों, आज की वीडियो में हमने शब्दों के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी हासिल की। दिए गए अभ्यास कार्य को अपनी उत्तर पुस्तिका में करने का प्रयत्न करें। धन्यवाद।